तो दोस्तों मात्र चार दिन बचे हुए हैं, तीन से चार दिन बचे हुए बोर्ड परीक्षा में, और आज से मैं कहता हूं पंचानवे परसेंट ला सकते हो। क्यों, कैसे? क्योंकि बस वही क्वेश्चन पढ़ना है जो मैं बता रहा हूं, मैं मस्त ट्रिक बता रहा हूं और आपको बता रहा हूं कि बिहार बोर्ड में पंचानवे प्लस आज भी फोड़ा जा सकता है। तो बस वीडियो में पूरा बने रहेंगे। और देखो बहुत ज्यादा इरिटेट और टेंशन लेने की जरूरत नहीं है दोस्तों, बस पढ़ना है तरीके से। वो क्या तरीका जो आपसे छूट रहा है कि अब क्या अब भी आपकी तैयारी नहीं हुई है, अब भी आपकी तैयारी नहीं है, तो बस रिलैक्स हो जाओ, इस वीडियो को एंड तक वॉच कर लो, वरना रोना पड़ेगा, खून के आंसू ऐसे ऐसे रोना पड़ेगा। सच्ची बात बता रहा हूँ, रुक जाओ और वीडियो को देख लो पूरा एंड तक विदाउट स्किप किए, और मोबाइल को किनारे में ले जाओ। ये सात से आठ मिनट का वीडियो होगा और ये सात से आठ मिनट का वीडियो आपको बिहार बोर्ड में पंचानवे पार करवा सकता है। आपकी जितनी तैयारी हो गई, लेकिन अब से आप क्या पढ़ोगे, क्या ऐसी चीजें हैं जो अब तक आपसे छूट रही थी, जो अब तक आपको नहीं मिला और आप डरे हुए सहमे हुए हो। पचास सौ नंबर का ऑब्जेक्टिव होगा आपको, निबंध होगा आपको, बहुत सारी चीजें, दो नंबर पांच नंबर का प्रश्न कैसे क्या याद करोगे, सारा इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। बस चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लोगे और वीडियो को सेव करके रख लोगे कैसे एग्जाम में जाना है। देखो सबसे पहली चीज मैं बता रहा हूं, चौबीस में पंचानवे प्लस का भंडा फोड़ देना है, फोड़ देना है पंचानवे प्लस। वो कुछ नियम बता रहा हूं मैं, जितना स्टडी आप कर रहे थे ना वो स्टडी में कहीं ना कहीं आपकी कमी थी, त्रुटि थी, पढ़ तो बहुत कुछ लिए, पूरा एरिया पढ़ लिया आपने, लेकिन विद्यार्थी आपको कुछ आया ही नहीं। अब भी आपको लगता है कि मैं वीक हूं, कमजोर हूं, तो ये टॉनिक आपके लिए, ये कैप्सूल आपके लिए, इंजेक्शन आपके लिए। देखिए सबसे पहले एक मेक स्टडी प्लान, चार दिन बचा हुआ है, इस चार दिन में स्टडी का प्लान बना लो। क्या प्लान बनाना है? फर्स्ट डे जो एग्जाम है आपका, बस उससे पहले क्या कर रहे हैं ना, प्लान का क्या मतलब होता है कि हमको दो से तीन घंटा भैया ऑब्जेक्टिव ले लेना है। दो से तीन घंटा सिर्फ ऑब्जेक्टिव को पढ़ना है, कंप्लीटली एकदम किनारे में जाकर के सिर्फ ऑब्जेक्टिव पढ़ना है, दूसरा कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है। तीन घंटे में 500, 600, 700, 800, 1000 जितना हो, कम से कम आप इस तीन घंटे में कम से कम आपको क्या करना है बाबू, 500 प्लस ऑब्जेक्टिव पढ़ लेना है। 500 प्लस हो गया। अब फिर आपको दो से तीन घंटा पढ़ना है दो नंबर का प्रश्न। कितना? दो नंबर का प्रश्न, बिल्कुल प्लानिंग के हिसाब से। उसके बाद जो बढ़ता है आपको पांच नंबर का प्रश्न पूछना है। ठीक है बाबू, अब कितने नंबर का? पांच नंबर का प्रश्न इसके बाद आगे पूछना, तो कंप्लीट हो गया यहाँ पर के दो नंबर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो जाएगा पांच सौ, उसके बाद दो नंबर का प्रश्न हो जाएगा, पांच नंबर के सिलेक्टेड प्रश्न जो है दस, बीस, पच्चीस, बस उतना को पढ़ना है और जो सब्जेक्ट का एग्जाम है बस उसी को पढ़ना है। सेकेंड चीज, मेक अ शॉर्ट नोट। प्रत्येक चीज का बड़ा क्वेश्चन को नहीं पढ़ना है, अब जो भी बीस लाइन का क्वेश्चन है उसमें से अंडरलाइन करके बस पांच लाइन का क्वेश्चन निकाल लेना। लॉन्ग टाइप में पंद्रह लाइन का होता है, आपको उसमें से पांच लाइन निकाल लेना, उस पांच लाइन से पंद्रह लाइन एग्जाम में आपको लिखना है। ठीक है, नोट बना लेना। दो नंबर का क्वेश्चन अगर आठ लाइन सात लाइन का है तो उसमें से आपको क्या कर लेना है बाबू, दो लाइन को याद कर लेना है और उस दो लाइन को आप खुद से चार लाइन बना लेना, क्योंकि अब बहुत ज्यादा पढ़ने का समय नहीं है। ठीक है, देखो मैं सेलेक्टेड चीजें बता रहा हूं, आपको प्रेशराइज नहीं हो रहा है यार सर तो डरा दे, सर डरा नहीं रहे, सर शॉर्ट तरीका बता रहे हैं कि भाई ऑब्जेक्टिव ही पढ़ना है, ज्यादातर ऑब्जेक्टिव ही डबल नंबर आपको देगा, पांच सौ कम से कम एवरी डे, पांच सौ एक हजार।
दो नंबर के सिलेक्टेड प्रश्न जो है बस उसी को पढ़ना है और पाँच नंबर का सिलेक्टेड प्रश्न जो है दो घंटा, दो से तीन घंटा उसको पढ़ना है। और क्या करना है बाबू, तो बस मैंने बता दिया ना, शॉर्ट नोट सबका, लॉन्ग टाइप शॉर्ट टाइप का, और ऑब्जेक्टिव में भी जो ऑब्जेक्टिव आपको याद है उसको छोड़ दो, जो लगता है दिक्कत है उसको ऐसे टिक करते जाओ, रेड पेन से ऐसे टिक करते जाओ, और सिर्फ एग्जाम से पहले उतना को ही पढ़ना है जिसमें डाउट है। क्लियर? प्रैक्टिस, प्रैक्टिस क्या करना है, यदि आप मैथ के स्टूडेंट हो, मैथ पढ़ते हो तो मैथ को ज्यादा प्रैक्टिस करना है। जो क्वेश्चन आपने याद किया उसको एक शॉर्ट नोट कॉपी में फटाफट से ऐसे ऐसे आपको प्रैक्टिस करते जाना है। तीन घंटा इत्मीनान से बैठ जाना, जो जैसे अगला दिन आपका लैंग्वेज पेपर का है तो तीन घंटा पंद्रह मिनट बैठ जाना है, मॉडल सेट एक उठा लेना है एक मॉडल सेट, और उस एक मॉडल सेट का जो लगता है आपको टफ है उस एक मॉडल सेट का पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट बनाना है कॉपी में, दो नंबर का प्रश्न बनाना है और पांच नंबर का प्रश्न आपको पूरा सेट तैयार करना है। आपको जज करना है कि मैं पांच मिनट, ए, तीन घंटा पंद्रह मिनट में बना करके रेडी हो सकता हूं कि नहीं। ये काम जरूर करना प्लीज। चार, ऑर्गेनाइज्ड योरसेल्फ, अपने आप को एकत्रित करो, अपने आप को बिखरने मत दो कि सर एग्जाम का प्रेशर है, कुछ भी नहीं है यार, एग्जाम खेलते प्रेशर नहीं लेना है। ऑर्गेनाइज योरसेल्फ, अपने आप को एकत्रित करो, अपने आप को ऑर्गेनाइज करो। आप पढ़ने बैठो, कलम कॉपी किताब जो भी चीजें हैं सब एक जगह लेकर के बैठो, बैठे तो दो घंटा पढ़ के ही उठेंगे, इससे पहले नहीं उठेंगे। मोबाइल स्विच ऑफ कर देंगे पांच दिन के लिए, मोबाइल को बिल्कुल स्विच ऑफ कर देंगे, हटा देंगे, बिल्कुल ऑर्गेनाइज सब कुछ लेकर के बैठो। ही नहीं कि मॉडल है यार, यार मैं तो गैस भूल गया, यार यार पेन भूल गया, ए नहीं ऐसा नहीं, सब कुछ को एक जगह रख के पढ़ने बैठ जाना है, ठीक है। अगला कह रहा है take break, take a break. अब पढ़ते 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 आपको थोड़ा सा प्रेशर हो जाएगा, हरासमेंट हो जाएगा, तो थोड़ा सा ब्रेक लेना है। ब्रेक लेके क्या करना है, ऐसा नहीं कि इधर उधर में चल जाना, नहीं, ब्रेक लेकर के थोड़ा सा घूमने निकल जाना है, जिससे आपको माइंड को फ्रेश मिल जाए। क्रिकेट खेलते हो क्रिकेट खेलना है, कोई घर में छोटा बच्चा होगा बच्चे के साथ मस्ती करना है, कुछ कुछ पुची पुची करते रहना है, मस्ती कर लेना है, गाना सुन लेना है, डांस कर लेना है, और फिर फ्रेश होकर के फिर अपने अड्डे बढ़ा के पढ़ने बैठ जाना है। याद रखना। छह, टेक प्रैक्टिस एग्जाम, यही बात मैं बता चुका हूं, एग्जाम की प्रैक्टिस करना है। कैसी प्रैक्टिस? आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट एग्जाम में मिलेगा। कितना? तीन घंटा पंद्रह मिनट एग्जाम में मिलेगा। इस तीन घंटा पंद्रह मिनट की प्रैक्टिस आपको, जैसे मैंने यहां बताया कि कॉपी को, प्रत्येक सब्जेक्ट की कॉपी को ले लो आप, और उस कॉपी को क्या करो, तीन घंटा पंद्रह मिनट में एक मॉडल सेट बनाने का प्रयास करो। आप बना पाते हो कि नहीं बना पाते हो, कितना आपसे छूट जाता है, तो उसी को कहते हैं practice set. Get enough sleep. अब क्या करना है, आपको नींद पूरी लेना। जब इतना मेहनत कर रहे हो यार, तीन घंटा तीन घंटा आठ घंटा पढ़ रहे हो आप, तो आपको नींद पूरी लेना है। क्या करना है, पढ़े कम से कम बाबू सात से आठ घंटा आपको रिलैक्स होकर के सो जाना है। चौबीस घंटा पढ़ने से कोई महान नहीं बना। छह घंटा सात घंटा आराम से रिलैक्स होकर के, टेंशन मुक्त होकर के आपको रिलैक्स इनफ स्लीप लेना है, जो आपके शरीर को हरासमेंट ना हो। नहीं तो आप तैयारी तो पूरी कर लोगे, बीमार पड़ जाओगे तो परीक्षा भवन में कुछ लिख ही ना पाओगे। और आठ कह रहा है ईट हेल्दी फूड, यानी कि आप भोजन पर भी ध्यान दो, अच्छा भोजन खाओ, जिससे आपको क्या हो जाएगा, आपके शरीर को थोड़ा सा पौष्टिक आहार मिलेगा। वरना वहां एग्जाम में फर्स्ट सिटिंग होगा तीन घंटा पंद्रह मिनट, वरना तीन घंटा पंद्रह मिनट में आप भी कहोगे कि ओ माय गॉड मुझे चक्कर आ रहा है, ओ माय गॉड मैं तो गिर गया। तो ये सब आपको नहीं होना चाहिए। ये सारी चीजें अगर आप याद रखते हो और कंप्लीटली इस हिसाब से काम करते हो तो मैं गारंटी देता हूं 95 प्लस का भांडा आप फोड़ सकते हो। और आप कमेंट करके परीक्षा के बाद कहोगे कि सर आपकी बात मान लिया मैंने और मैं बिहार बोर्ड में 95 प्लस का स्कोर करके आ चुका हूं। तो एग्जाम से पहले इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दोगे और जितने भी दोस्त हैं ना सारे दोस्तों को कह देना कि वीडियो वॉच करके पूरा कंप्लीटली कर लेना, क्योंकि ऐसे आपको कंप्लीटली नजदीक से बताने वाला कोई नहीं है। इस वीडियो को जितना शेयर कर दो, इतना शेयर कर दो कि बिहार बोर्ड की परीक्षा से पहले प्रत्येक विद्यार्थी को ये नोटिफिकेशन मिल जाए और प्रत्येक विद्यार्थी अपनी तैयारी को कंप्लीटली कर सके। मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूं सारे बच्चों से वीडियो को शेयर जरूर कर देंगे और इवन स्टेटस लगा करके बता देंगे सारे दोस्तों को, ताकि पढ़ने का सबको मौका मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में बताएंगे और कुछ नोटिफिकेशन आपको और किस चीज पे वीडियो बनाए कमेंट फटाफट से करते हैं, मैं बताता चला जाऊंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में इसी हंसी खुशी मस्ती के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।